तो ओके, आज जोक नहीं करेंगे इस वाले वीडियो में भी, because कुछ सीरियस यहाँ पर निकल कर आया है। तो sam bankman-fried ने, मैं actually video C P I data और उसके अपडेट पे बनाने वाला था, बट रिकॉर्ड स्टार्ट करने के एक सेकंड पहले मैंने देखा कि वो ट्वीट आ रखा है। तो sam bankman-fried ने एक ट्वीट थ्रेड निकाला है, उसकी बात करेंगे, सी पी आई डेटा की बात करेंगे, मार्केट्स की बात करेंगे। गाइज आगे बढ़ने के पहले बहुत क्विकली क्विक डिस्क्लेमर ले लेते हैं। क्रिप्टो मार्केट जो है एक्सट्रीमली रिस्की है, तो कृपया इस वीडियो को एंड मेरे वीडियोस को जो है एजुकेशनल पर्पसेस के लिए यूज़ करें। कृपया उनको फाइनेंशियल एडवाइस मत माने, because I am not your financial advisor. And crypto market जो है बहुत ही ज़्यादा रिस्की हैं, तो यहाँ पे आपको किसी भी तरीके का जो है रेगुलेटरी रिकोर्स नहीं देखने को मिलेगा आफ्टर सच लॉसेस। तो विद that guys, चलिए चलते हैं स्क्रीन की तरफ और हम स्क्रीन पे जाने के पहले क्विकली बात कर लेते हैं। जो सी पी आई डेटा है वो सेवन पॉइंट सेवन परसेंट आया है, एक्सपेक्टेड सेवन पॉइंट नाइन था, जो कि ऑलरेडी काफ़ी बेटर एक्सपेक्टेशंस पे था और उससे भी बेटर आया, जिसकी वजह से हमें मार्केट्स में रैली देखने को मिला, बिटकॉइन से रैली देखने को मिला। तो मैंने एक क्विक एनालिसिस यहाँ पे शेयर किया था, साढ़े सत्रह हज़ार का पॉइंट है, मैं टी ए के चार्ट में एक मिनट लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। बट यहाँ पर एक चीज़ हमें ध्यान देनी है गाइस कि बिटकॉइन का बिटकॉइन कह रहा हूँ, इन, इन्फ्लेशन का जो रेट है वो टू परसेंट का यहाँ पे टारगेट लेकर चल रहा है यूएस फेड। सो हम उससे अभी भी चार गुना ऑलमोस्ट जो है अप है। So that means we know कि यूएस का जो फेड है वो जो इंटरेस्ट रेट्स हैं उनकी हाइक्स को कंटिन्यू करने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा हाइक्स देखने को मिलने वाले हैं एंड बहुत सारा अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिलने वाला है। तो कृपया प्लीज़ एक चीज़ ध्यान में रखें, बुल रन नहीं आया है, बहुत बार ऐसा होता है एंड बेयर मार्केट में इस तरीके के रैलीज देखने को मिलते हैं। और भी इससे पहले कुछ दिन पहले भी एक रैली आया था, तब मैंने बहुत गाली खाई थी बेरिश होने के लिए, but that was the point, क्योंकि ओवरऑल इकोनॉमी ही बेरिश है तो हम बुलिश होकर यहाँ पे क्या करेंगे, राइट। तो हमें मार्केट के हिसाब से करना है, तो प्लीज़ उस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। यहाँ पे काफ़ी रिस्की हो सकता है मार्केट, आप अननेसेसरी फोमो में ना आए किसी भी तरफ, पंप्स भी आ सकते हैं, डंप्स भी आ सकते हैं, we don't know how the situation is going to be. Specially अब मार्केट तो रैली कर गई, मैक्रो मार्केट, स्टॉक मार्केट के सर पे बिटकॉइन अभी रैली कर गया है, है ना। बट अगर एफ टी एक्स और ये अभी फटा नहीं है पूरा सिचुएशन, राइट, वो अगर कुछ उसमें आने वाले दो दिनों में बुरा हो जाता है, सोलाना अनलॉक हुए, मार्केट को हिट एक्चुअली नहीं किए हैं उतने Solana, I am looking at a lot of buy orders, तो अगर वो हिट कर गए बाय चांस, जो अभी खुल रहे हैं धीरे धीरे, या ये this blows up to a very big big perspective, तो यहाँ पे हम लोगों को क्रिप्टो, बाकी की मार्केट अच्छी करेगी बट क्रिप्टो मार्केट में काफ़ी बड़ा डंप देखने को मिल सकता है, या क्रिप्टो मार्केट्स बहुत रिस्की देखने को मिल सकती हैं। तो कृपया अभी के लिए साइड मत लें, अभी के लिए आप बेटर होगा कि मार्केट को ऑब्जर्व करें, देखें, राइट, इमोशनली साइड ना लें। And I know it is very difficult जब पैसा लगा होता है इमोशनली ना इन्वॉल्व होना, बट थोड़ा सा ट्राई हम यहाँ पे कोशिश करेंगे। बाकी मैं अपडेट्स एंड ये सब मैं आपको थोड़ा प्रोत्साहन देता रहूँगा साथ साथ कि भाई थोड़ा सा मार्केट की तरफ आप ध्यान रखें। Now F T x की बात कर लेते हैं, sam bankman-fried की बात करते हैं, उन्होंने ट्वीट्स में क्या बोला वो भी देख लेते हैं। एक क्विक डिस्क्लेमर गाइस, मैं ये ट्वीट्स मैंने अभी पढ़े नहीं हैं, मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया वीडियो रिकॉर्ड करते करते ये आए तो मैंने फटाफट चेंज किया प्लान थोड़ा सा। उन्होंने बोला I am sorry, सबसे बड़ी बात तो पहले ये है मैंने हक दिया है और मुझे बेटर करना था, मुझे कम्युनिकेट करना चाहिए था क्लियरली, बट मैं नहीं कर सकता था क्योंकि बाइनेंस के टाइम पे मेरे हाथ टाइट थे। अब यहाँ से तीसरे नंबर ट्वीट से मैंने पढ़ा नहीं है।
ये सारा का सारा F T X international के लिए हो रहा है, ना कि F T X U S. तो F T X U S के यूजर्स कंप्लीटली ठीक है। ये जो मैं नंबर्स आपको बताने जा रहा हूँ वो रफ है। तो अभी वो क्या कहते हैं कि टोटल मार्केट वैल्यू जो है वो क्लाइंट डिपॉजिट से ज़्यादा है, आज भी कोलैटरल जो है क्लाइंट डिपॉजिट से ज़्यादा है, ऐसा उन्होंने बोला है। पर ये लिक्विडिटी जो डिलीवरी के लिए होती है उससे अलग चीज़ है। आप विड्रॉल्स अगर ज़्यादा आ जाएंगे तो लिक्विडिटी काफ़ी वैरी करती है एंड वहाँ पे लिक्विडिटी क्रंच आ सकता है। But market value of assets and collateral is higher than client deposits. तो अगर उनको ये थोड़ा बहुत अरेंज कर ले तो क्लाइंट्स को अपने विड्रॉल्स वापस मिल जाएंगे पूरे पूरे, and then they will still have some money left, ऐसा इसका कहना है अभी के लिए। पूरी स्टोरी ये है कि मैं हर चीज़ का डिटेल अभी खुद जान रहा हूँ, वो कह रहे हैं। अब इसमें इंटरनल ब्लीडिंग हुआ है बैंक रिलेटेड अकाउंट्स का, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, तो यहाँ पे मार्जिन एंड बहुत सारी अलग अलग यहाँ पे बातें बताई हैं आगे उन्होंने। तो उन्होंने क्या बताया, leverage zero x U S D liquidity ready to deliver twenty four x average daily withdrawals दे सकते हैं। एक्चुअली इनका लेवरेज तो जो था वन पॉइंट सेवन एक्स था और इनकी actual liquidity point eight x रही है संडे के विड्रॉल्स के हिसाब से, तो लगभग लगभग बीस परसेंट विड्रॉल्स ये लोग नहीं कर पाए हैं। तो उन्होंने एक चीज़ और बताई कि हमने रफली पाँच बिलियन डॉलर्स के विड्रॉल जो है संडे को देखे, largest by a huge margin. और उन्होंने फिर बोला कि दो बार मेरे से यहाँ पे गलती हो गई, that I was shit at, काफ़ी एक्चुअली बड़ा वो लिखा है। थर्ड टाइम मैंने कम्युनिकेट नहीं किया, अग्रीड इनको कम्युनिकेट करना चाहिए था यहाँ पे। एंड जिस तरीके से चीज़ें चल रही हैं this is not right, and ये यूजर्स को बहुत बड़ा लॉस है। इस तरीके से एक्सचेंजेस अगर चलाएंगे तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो it is hundred percent his mistake, but हम में से किसी को ये मालूम नहीं था। हम सबके हिसाब से क्या था यार, एफ टी एक्स अच्छा है, एफ टी एक्स में ज़्यादा इशूज़ नहीं है वगैरह वगैरह, एक्सेस टू कैपिटल है और इन्वेस्टर्स अच्छे हैं, ये सारी चीज़ें हम सबके दिमाग में थी, मेरे दिमाग में भी थी, आपके दिमाग में थी, मैंने पब्लिकली शेयर भी किया है। And I am not saying कि मैंने नहीं बोला ऐसा। अनफॉर्चुनेटली सभी को एक बड़ा लॉस यहाँ पे सहना पड़ रहा है, सोलाना भी बिना बात के ही सहना पड़ रहा है। तो यहाँ पे उन्होंने एक चीज़ बोली है कि बहुत सारे प्लेयर्स हैं जिनके साथ हम बात कर रहे हैं, जिनके साथ लेटर ऑफ इंटेंट है, टर्म शीट्स वगैरह जिनके साथ शेयर की जा रही हैं, अब उनको इन्वेस्टर्स की तरह यहाँ पे लाया जा सकता है। तो देखते हैं, उन्होंने एक चीज़ बोली, उसका हर एक डॉलर जो ये इकट्ठा करेंगे वो एग्जिस्टिंग कोलैटरल की तरफ जाएगा और स्ट्रेट हंड्रेड डायरेक्टली यूजर्स के पास जाएगा अनटिल यूजर्स को एक एक रुपया उनका वापस नहीं मिल जाता। उसके बाद अगर कुछ बच गया तो पुराने इन्वेस्टर्स, नए इन्वेस्टर्स और एम्प्लॉयज़ के पास जाएगा जिन्होंने यहाँ पे ये एफ टी एक्स बनाने में हेल्प की है। ये सब उन्होंने उसके बाद थोड़ा सा एक बड़ा सॉरी लेटर है, काफ़ी बड़ा वो लिखा है। एलामेडा रिसर्च के बारे में भी यहाँ पे लिखा है, तो ये पूरा पढ़े, मतलब मैं पूरा चाहूँगा तो ये काफ़ी लंबा हो जाएगा वीडियो, बट यहाँ पे उन्होंने बताया है not advice वगैरह वगैरह। उन्होंने लीगल तरीके से यहाँ पे उन्होंने बोला कि मैंने कोई लीगल तरीके से यहाँ पे लिखा नहीं है, मैंने इमोशनली यहाँ पे लिखा है एंड सॉरी एक बहुत बड़ा यहाँ पे बोला है।
तो अब दूसरी बात यहाँ पे बात कर लेते हैं यू एस डी टी के डीपेग के बारे में। सो गाइज, इसका मैं एनालिसिस जो है आप समझ ही गए मैं क्या बोल रहा हूँ। अभी अपने को पता है बहुत बड़ी गलती हुई है, एफ टी एक्स का बहुत बड़ा इशू है, इन लोगों को चलाना नहीं आया, पर्दे के पीछे बहुत सारी गड़बड़ हुई है। अभी उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आने वाले कुछ दिनों में धीरे धीरे मार्केट में निकलती आएगी एंड वो क्रिप्टो मार्केट को अफेक्ट करेगी। This is what I was telling आपको पहले भी कि ऐसा मत समझें कि ये पूरा माजरा खत्म हो गया है, अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी तो शुरू हुआ है। तो we will have to see, लोगों को डिपॉजिट मिलेंगे नहीं मिलेंगे, बहुत सारे लॉ सूट्स आएंगे, बहुत सारे अलग अलग प्रोजेक्ट्स वाले भी लॉ सूट करेंगे, राइट। बहुत सारी अपेरेंटली बिटबॉय तो क्लेम कर रहा है कि माल प्रैक्टिसेस हुई हैं, दूसरे प्रोजेक्ट्स को दबाया गया है और सोलाना को प्रमोट किया गया है अननेसेसरीली, जो नहीं करना चाहिए था, डिसेंट्रलाइजेशन है यहाँ पे। तो बहुत सारी चीज़ें आने वाले टाइम में हो सकता है क्लियर हो, जिसकी वजह से मार्केट बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल रह सकती है। Now Justin सुन का जो ट्रॉन है वो लोग वन बिलियन यू एस डी टी खरीद रहे हैं शॉर्ट सेलर्स के लिए। यहाँ पे अपेरेंटली यू एस डी टी का जो पेग थोड़ा सा हिला था, वहाँ पे बहुत सारी मस्ती चल रही है मार्केट में, तो this is what he saying. दूसरी बात, जस्टिन सुन का मैंने ट्वीट शेयर किया था गाइस आप लोगों के साथ अराउंड कि वो कुछ यहाँ पे बात कर रहे हैं एफ टी एक्स के साथ, एंड आपने वो देख ही लिया कैसा प्ले आउट हुआ है। This is the reason मैं कभी ट्रॉन के बारे में बात नहीं करता। जस्टिन सुन बिटबॉय ने आज बहुत अच्छा ट्वीट डाला कि वो अपनी आत्मा भी बेच देगा एक एक्स्ट्रा लाइक के लिए, which is hundred percent true. बहुत ही एरोगेंट रहे हैं, स्पेशली जब जस्टिन सुन ने वॉरेन बफे वाला लंच नहीं किया था और फिर वो बोल के कि मैं बीमार हूँ और पार्टी में चले गए थे। मेरा तब से बहुत दिमाग सटक रखा है, तभी से मुझे थोड़ा सा ऐसा है कि कैरेक्टर ढीला है वाला सिचुएशन है। सो प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान रखें, जस्टिन सुन के जो ट्वीट्स आते हैं उनको एकदम सीरियसली लेके उस पर ट्रेड मत करें, वो मार्केट ज़रूर हिलाते हैं, but we don't know how things are. And specially Tron chain के ऊपर भरोसा because of Justin सुन मेरा नहीं रहा है, इसलिए I have never covered Tron chain. आप नोटिस करें मैंने कभी ट्रॉन चेन इसीलिए कवर नहीं किया। आप में से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ट्रॉन बेस्ट है वगैरह वगैरह वगैरह, ट्रॉन कवर करो, but this is the reason it is very dicey Justin Sun के ऊपर रिलाई करना, तो प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान रखें यहाँ पर। अब चलते हैं क्विकली टेक्निकल्स की तरफ। टेक्निकल्स में अगर मैं आपको दिखाऊं तो यू एस मार्केट की आप हालत देखो तो यहाँ पे यू एस मार्केट ने अच्छा खासा पंप यहाँ पे लिया है। तो अगर मैं सिर्फ लास्ट फोर आवर का ही एक ये जो सिंगल कैंडल बन रहा है साढ़े तीन परसेंट का यहाँ पे कैंडल ऑलमोस्ट बन रहा है S and P five hundred का, बट ये जो फोर आवर कैंडल है गाइस ये करंटली एक रेजिस्टेंस पॉइंट पे आ गया है। Three thousand eight hundred and seventy की रेंज जो है वो एक रेजिस्टेंस पॉइंट बनती है। तो ये फोर आवर कैंडल अभी क्लोज होने में आधा घंटा बाकी है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस पॉइंट से। अब ये वीडियो अपलोड होके मैं फटाफट कर दूंगा, by the way three sixty P में आ सकता है, तो उस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें, थोड़ी देर में वो टू के वीडियो हो जाएगा, बट जल्दी पब्लिश हो जाए इसलिए मैं थ्री सिक्सटी में ही आजकल पब्लिक कर रहा हूँ, मैं वेट नहीं कर रहा क्योंकि प्रोसेस होने में आजकल एक एक घंटा लग रहा है फॉर सम रीजन। तो ये रेजिस्टेंस पॉइंट यू एस की मार्केट को थोड़ा नीचे धकेलेगा, जिसकी वजह से हम लोगों को शायद बिटकॉइन में भी हल्का सा पुल बैक देखने को मिल सकता है। बिटकॉइन के केस में पुल बैक कहाँ मिलेगा वो मैंने आपके साथ अभी टेलीग्राम पे शेयर किया था। साढ़े सत्रह हज़ार का जो लेवल है दोस्तों वो एक पुराना सपोर्ट रहा है, एंड because वो पुराना सपोर्ट रहा है, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहा है, आपको याद होगा लास्ट वाला विक जो क्रिएट होता जब बुरी हालत हो गई थी सब लोगों की, मार्केट खत्म हो जाएगी, वो वाला सपोर्ट रहा है साढ़े सत्रह हज़ार का level, and that is a resistance right now. So it is very very tricky ऊपर करना। अब इसमें अगर आप वीकली में three hundred S M A की तरफ जाओगे तो भी एक थोड़ा सा यहाँ पे इशू आ जाता है, एंड हम लोगों के लिए बहुत पर्टिकुलर हो जाता है कि हम बिटकॉइन को अब फोर आवर पीरियड की बजाय हम इसको डेली एंड वीकली पीरियड की तरफ थोड़ा सा मूव करें एंड हमारा जो एनालिसिस है हम उस तरफ लेना स्टार्ट करें एंड उस एंगल से सोचना स्टार्ट करें। सो, डेली में भी बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। It is going to be very important कि ये डेली कैंडल, आज का जो कैंडल है जो अभी कल सुबह क्लोज होना है, वो कहाँ क्लोज होता है, क्या वो साढ़े सत्रह हज़ार लेवल के ऊपर क्लोज हो जाता है? अगर हो जाता है तो बिटकॉइन के लिए अच्छी बात होगी। तो थोड़ा सा बिटकॉइन में स्ट्रेंथ आया है, बट अगेन जैसा कि मैंने आपको बताया एफ टी एक्स का जो सागा है वो अनफोल्ड होगा तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी हम लोगों को देखने को मिल सकती है। Weekly candle optimally what we should have is weekly candle जो है अठारह हज़ार के ऊपर कुछ भी करके क्लोज हो जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा। अठारह हज़ार के ऊपर अगर वीकली कैंडल क्लोज हो जाती है, that is some strength for bitcoin, that shows us कि बुरे से बुरे वक्त में भी यहाँ पे लोग हैं बिटकॉइन को सपोर्ट करने वाले। अगर वो ना हुआ तो यहाँ पे जो कैपिचुलेशन बोलते हैं कि लोगों का भरोसा उठ गया मार्केट के ऊपर से, that can happen. And in case something of that sorts happens, या मार्केट में और ज़्यादा ये एफ टी एक्स वाला जिनके साथ वो बात बात कर रहे हैं, वो इन्वेस्टर्स का जितना भी उनका प्लान है ये करेंगे वो करेंगे, अगर वो नहीं होता है तो हम लोगों को बिटकॉइन जो है और अब लोअर लेवल्स पे देखने को मिल सकता है। विद that, जैसा कि मैंने साढ़े पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार रेंज पहले बोली थी, अब we are definitely hundred percent looking at this purple box जो आपके साथ शेयर किया था कि कुछ पौने बारह हज़ार से लेके एक ऑलमोस्ट तेरह हज़ार के आसपास का जो रेंज है, with thirteen thousand being an approximate support जो मैंने नोटिस किया, कुछ टी ए वाले मेरे साथ शेयर कर रहे थे। So that is a point जिस पे हमें आप ध्यान रखना है। सो बेटर कि आप मार्केट्स फोमो में एंटर ना करें, राइट। अब अगर मैं इथीरियम की बात करूं और इथीरियम को फोर आवर में यहाँ पर लेकर आऊँ तो आप नोटिस करेंगे इथीरियम में फोर आवर पे पॉइंट पे जस्ट ऊपर twenty one E M A यहाँ पे सर के ऊपर बैठा है तेरह सौ पच्चीस डॉलर की रेंज में, तेरह सौ पच्चीस डॉलर की रेंज में twenty one E M A बैठा है, बट उसके जस्ट ऊपर two hundred S M A भी यहाँ पर बैठा है फोर आवर पीरियड में। तो इथीरियम के लिए थोड़ा सा ट्रिकी है सिचुएशन, जितना बिटकॉइन के लिए है उससे कहीं ज़्यादा ट्रिकी है। इथीरियम के पास थोड़ा सा हैवी रेजिस्टेंस यहाँ पे नजर आ रहा है। अब सिर्फ यही दो की बात कर रहा हूँ, ऑल्ट कॉइन्स पे मैं अभी नहीं जा रहा हूँ because it doesn't matter at this point given जो मार्केट का सिचुएशन है उसमें हमें मेनली बिटकॉइन को देखना है, बट उससे भी कहीं ज़्यादा हमें न्यूज़ को देखना है, because यहाँ पे टी ए के जो सपोर्ट लेवल्स हैं एंड जो जो रेजिस्टेंस लेवल्स हैं वो बहुत ईजिली टूट सकते हैं, बहुत ही ईजिली टूट जाएंगे बेस्ड ऑन मार्केट में क्या चल रहा है, because हम यहाँ पे एफ टी एक्स फेल होने की बात कर रहे हैं। तो अब वो सिचुएशन नहीं रहा कि दोस्तों चलो टी ए काम तो कर ही जाएगा, कुछ आइडिया दे देगा, कुछ आइडिया टी ए दे देगा दोस्तों, बिल्कुल दे देगा, बट वो कुछ आइडिया देगा वो न्यूज़ में क्या हो रहा है उसके बेस पे। तो बिल्कुल टी ए के बेस पे कृपया आप ट्रेड मत करें एंड बिल्कुल फंडामेंटल्स या बिल्कुल न्यूज़ के बेस पे भी आप ट्रेड मत करें, दोनों तरफ थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। बेस्ट केस सिनेरियो, अगर आप थोड़ा सा लो रिस्क सिचुएशन में आ गए हैं मार्केट में, then आप सो जाएं तीन दिन, न्यूज़ देखें, जो भी अपडेट लेना है करें, बट मार्केट के अंदर आप ना घुसें। तो ये मैं क्विक अपडेट आपके साथ जो है शेयर करना चाहता था। घंटी भी बज चुकी है तो मैं भी निकलता हूँ एंड वीडियो भी लंबा हो गया गाइज, लाइक बटन जरूर दबा दें एंड अगर आपको क्विक अपडेट्स चाहिए तो टेलीग्राम एंड Twitter आप चेकआउट कर सकते हैं। दिन के कम से कम चालीस पचास अपडेट्स मैं आपके लिए वहाँ पर लेकर आ रहा हूँ गाइज। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।